हलो गुड मोरिंग फ्रेंज वेलकम बैक डू दी चैनल आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे मज़े में होंगे तो अभी मोरिंग का टाइम है और हम हमारी टाउंशिप की होस्पिटल में है बैटे को लग रही है बोटल बैटे को तीन-चार दिन से फीवर और वोमिटिं तो ये टूर हमारा चार महिने पहले फिक्स हो गया था वरना हम कैंसल भी कर देते लेकिन अभी तक डिसाइड नहीं है कि हम जाएंगे की नहीं क्योंकि बैटे को कुछ जादा ही विक्नेस हो गई है लेकिन रिकवरी अच्छी है तो डोक्टर ने बोला है कि कुछ प्रिप्रेशन में क्योंकि मेरे पास 12 गंटे जितना भी टाइम नहीं है प्रिप्रेशन करने के लिए और लास्ट 3-4 दिन से हम बेटे के पीछे ही पड़े थे और जाना नहीं जाना ऐसा चल रहा था तो मैंने भी कुछ प्रिप्रेशन नहीं की थी तो सबसे पहले मुझे ये स्टोल लेकर जानी है सौल है कचकी है बहुत अची है सोफ्ट है स्पेशियली मैं स्टूर के लिए ही लाई थी तो बस उसकी स्टिचिंग कटिंग करके कर ली है दो जोइंट थी और उसके बाद आ गई हूँ आईरनिंग करने के लिए तो बस असबन के थोड़े बाकी तो एमर्जनसी में पेंट और शर्ट मैंने करवा दिये है तो ये आईरनिंग कर दी और कुछ कपड़े जो मुझे लेकर जाने थे उसको वोश करना बाकी था तो वो भी मैंने मसीन लगा दी थी तो वो भी वोश हो गये है तो फटा-फट से उसको भी सुखा दूंग दाल-चावल पेटे को ज़़्यदा ओएली खाना का मना बोला है और हेवी भी नहीं खाना है बहुत तो बस यहाँ दाल-चावल पेटे को खिला कर उसको दवाई दे दूंगी और फिर उसको सुलाने के बाद दूसरी परिपरेशन करूंगी तो यहाँ मैंने बेटे के प्रवाइटम देने के लिए बोला था लेकिन उसने नहीं खाया है तो हस्बन को यही डिनर बना दूंगी बेसन का चिला और दाल जावल भी है तो हस्बन के लिए अभी खाना बना रही हूं क्योंकि पौने दस बजे का टाइम हुआ है हस्बन की आज भी सीवटे है तो हस्ब बीना ओल का मुझे लेकर चाना है तो यहां मैंने हलके फुल का ओल डाल कर हल्दी और नमक वाले मुर्मुरे बना दिये है तो बस अभी दूसरा फ्रूट लेनेंगे यह चिला तो बेटे के लिए बनाया था लेकिन बेटे ने नहीं खाया तो बस अभी हस्बन को खिला दू यह है सब याद कर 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 डाल रही हूं बाकी देख लेंगे जो होगा वो तो बेटा सो नहीं रहा है क्योंकि जाने की excitement भी है अभी तक final नहीं था कि हम जा रहे हैं लेकिन अभी 90% final हो गया है कि हम जा रहे हैं 10% कल family से मिलकर पता चलेगा अगर final होगा कि हम जा रहे हैं तो हम हम वहां से चले जाएंगे कल ही हमारी trend है otherwise हम वापिस यहां आ जाएंगे लेकिन मुझे 100% preparation करके तो जना ही पड़ेगा तो वैसे preparation तो last 4 month से ही चल रही है क्योंकि 4 मेने पहले से ही हमारी booking हो गई थी पूरी planning हो गई थी वैसे जितना जल्दी planning करो जितना आप कोई भी पैकिंग हो गई है एक और बेग मुझे पैक करनी है लेकिन हासबन आ गए है तो पहले हासबन को डिनर दिया है और फिर यहां मैंने थोड़ी खिचडी भी पर ली है बेटे को एक दम हलका फुलका और बीना ओल का खाना खाना है तो बाइचंस कभी बाहर नहीं मिलेगा तो घर पे मिन्स के होटल में उसको मैं खिचडी बना दूगी तो भी रात के बारा बचे का टाइम हुआ है अजबन और बेटा सो गए है और यहां मेरी दूसरी बेग भी अल्मोस्ट रेडी ही है पैकिंग अफ फिनिश हो गया है अब मैं भी जाओंगी शोने तिसरा एक और ब मोनिंग के च्छे बचे का टाइम हुआ है सबसे पहले चाई पीकर वापिस लग गई हूँ काम पे जो घर बंद करने के पहले के एंड टाइम के काम होते हैं बस उसी को फिनिश कर रही हूँ क्योंकि एक से डेट गंटे का ही मेरे पास टाइम है तो पहले सोच रही थी कि मल में नहीं डाल कर मलाई को जमा दिया है और फिर मैंने रात को अच्छे से डिनर नहीं किया था तो मुझे लग गई है भूग तो मैं मेरे लिए दो तिन पराठी सीख रही हूँ और जो कल करात की रोटी दाल चावल जो भी बचा है उसको आ गए हूँ टेरेस पे कवह को डा नहीं है अजया है तो फाइनली साड़े आट बजे हम बरोडा जाने के लिए निकल गए हैं अभी हमारा जाना फिक्स नहीं है लेकिन हमारी ट्रेन बरोडा से ही है और हमारा पूरा फेमिली बरोडा में ही मिलने वाला है तो हम बरोडा जाने के लिए निकल गए हैं वहां दूसरे डोक्टर को कं करेंगे फिर उस क्या क्या ओपिनियन रहेगा उस हिसाब से हमारी जाने का फिक्स होगा तो बस अभी हम मेरे जेट जी के गर पहुँच गए हैं तो आईए सबसे पहले में दिखाती हूँ मेरे जिठानी का मंदीर बहुत ही अच्छा ठाकुर जी का डेकोरेशन करते हैं रोज जो बहुत ही अच्छी पूचा करते हैं तो देख लीजिए आप भी और अब भी दर्सन कर लीजिए फिर बस खाना तो सब बन गया था आकर हम सब बना रहे हैं रोटी और यही सब की जाने की प्रिपरेशन चल रही है हस्बन और मेरे जेट जी पार्थिल कोलेक्ट का डोक् बस हमारा जैसे ही फाइनल हुआ मेरे पतिचे के साथ में निकल गई हूँ छोटी मुटी मेरी सोपिंग करने के लिए मुझे मोबाइल में स्क्रिन गाड लगाना था और च्छोटी मुटी चीज़े लेनी थी तो बस अभी फाइनली साड़े नौ बज़े हम निकल गए हैं प्रवाज स्टेशन चाने के लिए यह वाली ट्रीप हमें बहुत याद रहेगी क्योंकि हमें पता नहीं था कि हमें जाना है कि नहीं और देखो लगेच दस बड़ी बैग है और दस छोटी बैग है तो बहुत सारा लगेच है बस अभी थोड़ी देर में ट्रेन आने वाली है तो हम कहां जा रहे हैं वो आपको नेक्स ब्लोग में पता चलेगा और ये ही है दुसरे दिन की मोनिंग और ये है राजस्थान तो अब हम राजस्थान से होकर जा रहे हैं लेकिन हम राजस्थान नहीं जा रहे हैं तो चलिए नेक्स ब्लोग में बताती हूँ कि हम कहां जा रहे हैं तो मिलते हैं नेक्स व्लोग में बाई टेक केर तेंगे